एक साल में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले बॉलीवुड के टॉप पाँच एक्टर्स। नंबर पाँच, सनी देओल। सनी देओल की फ़िल्म गदर दो साल 2023 की अगस्त में रिलीज़ हुई थी। इस फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर ज़बरदस्त कमाई की है। सनी देओल की साल 2023 की इस एक फ़िल्म ने 515 करोड़ रुपए कमाए हैं। नंबर चार, सलमान खान। सलमान खान की फ़िल्म बजरंगी भाईजान और प्रेम रतन धन पायो साल 2015 में रिलीज़ हुई थी। सलमान खान की इन दोनों फ़िल्मों ने साल 2015 बॉक्स ऑफ़िस पर करीब 531 करोड़ रुपए कमाए थे। नंबर तीन, रणवीर सिंह। रणवीर सिंह की साल 2018 में फ़िल्म पद्मावत और फ़िल्म सिम्बा रिलीज़ हुई थी। रणवीर सिंह को साल 2018 में इन दोनों फ़िल्मों ने 542 करोड़ रुपए का कलेक्शन करवाया था। नंबर दो, अक्षय कुमार। अक्षय कुमार की साल 2019 में चार फ़िल्में रिलीज़ हुई थी। केसरी, मिशन मंगल, हाउसफुल फोर और गुड न्यूज़। अक्षय कुमार की सभी फ़िल्मों को बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। साल 2019 में अक्षय कुमार की इन चार फ़िल्मों ने करीब 775 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था और एक नया रिकॉर्ड बनाया था, जो चार सालों तक कायम रहा। नंबर एक, शाहरुख खान। और आखिरकार सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एक्टर हैं शाहरुख खान, जिन्होंने साल 2023 में पठान और जवान के ज़रिए अक्षय कुमार का ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है और नंबर वन पोजीशन हासिल कर ली है। शाहरुख खान की साल 2023 में दूसरी फ़िल्म जवान रिलीज़ हुई है और अब तक करीब 320 करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी है। शाहरुख खान की फ़िल्म पठान ने 540 करोड़ रुपए की कमाई की थी। इस तरह से शाहरुख खान साल 2023 में अब तक दो फ़िल्मों से करीब 860 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर चुके हैं।